Gaon Vani स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम आओ लौट चले गांवों की ओर प्रकृति की ओर में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको लिए चलते हैं थानागाजी की उन सरिस्का की वादियों के बीच स्थित एक किशोरी गांव में, जहां की शिल्प कला आत्मनिर्भरता की ओर इस प्रकार बढ़ी है। यहाँ के जो मूर्ति निर्माण करने वाले जो कलाकार हैं वो पिछली 4 पीढ़ियों से लगातार इस कला को किस प्रकार एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाने का काम कर रहे हैं। हम यहाँ MG जो मूर्ति आर्ट उद्योग के पास खड़े हुए हैं। यहाँ पर मुकेश कुमार शर्मा जी, जिनकी आयु आज अगर हम बात करें तकरीबन वो 50 वर्ष की आयु पार कर चुके हैं और 30 वर्षों से उन्होंने इस मूर्ति कला को एक आत्मनिर्भरता के साथ जोड़ते हुए आज उनके परिवार के 3 से 4 लोग इस काम से जुड़ने के साथ साथ तकरीबन 5 से 7 लोग इनके यहाँ इस मूर्ति निर्माण का जो कार्य कर रहे हैं, शिल्प कला से जुड़े हुए हैं और आत्मनिर्भरता से जुड़ने का एक प्रयास कर रहे हैं। ऐसी एक सफलता की कहानियाँ जो गांव के अंतिम छोर पर किस प्रकार एक शिल्पकार पत्थर को एक स्वरूप देने का काम करता है, जहां एक पत्थर को कहा जाता है कि एक पत्थर रोज अपने पैरों में पड़ा रहता है, लेकिन शिल्पकार अगर उसी पत्थर में अपनी छेनी और हथौड़े और अपनी कल्पना के साथ अगर स्वरूप प्रदान करता है तो वही पत्थर एक मूर्त बनके और मंदिर में लोग उसके सामने अपना सर झुकाते हैं। तो ऐसे ही शिल्पकार की कहानी आप लोगों से हम अपनी जुबानी और अपने गांव वाणी स्टूडियो के माध्यम से साझा कर रहे हैं। हमारे साथ मुकेश कुमार शर्मा जी के जो पुत्र हैं, जिन्होंने अपनी इस कला को, यानी वेद प्रकाश शर्मा जी हमारे साथ में हैं, जिन्होंने अपने दादा और पापा जी से ये सीखा और सीख कर वो भी आज इस काम से जुड़े हुए हैं। तो चलिए हम आपको लिए चलते हैं आज यहाँ जो किशोरी के पास MG जो मूर्ति आर्ट उद्योग है, वहाँ पर हमारे साथ वेद प्रकाश जी हैं, जिन्होंने 12वीं तक की पढ़ाई पूरी की है और अभी 25 वर्ष की आयु इन्होंने पार की है। युवाओं का विशेष फोकस रहता है कि पढ़ाई के बाद वो सरकारी नौकरी की तरफ जाएं, लेकिन इनकी जो जड़ें थी, इनके जो संस्कार थे, इनके परिवार से जो पुरखों से इन्होंने अपनी जो आर्ट और कला सीखी थी, उसी कला को इन्होंने आगे अपनी आने वाली पीढ़ियों तक संचारित करने का काम किया। तो चलिए हम आज गांव वाणी स्टूडियो के इस विशेष कार्यक्रम में आपको हम रूबरू कराते हैं वेद प्रकाश जी से और साथ में उनके मूर्ति निर्माण का जो उद्योग है उसे आप लोगों के साथ इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से साझा करने का काम करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं इनके उद्योग की ओर। नमस्कार वेद प्रकाश शर्मा जी, हम आपके किशोरी में जो आपका MG मूर्ति जो उद्योग है वहाँ पर कला उद्योग का इस पार्ट में हम देखने के लिए आए हैं। और आपका जो पीछे ये हम देख रहे हैं कि पूरा का पूरा कारखाना है, जहाँ 7 से 8 लोग आपके पूरे 3 से 4 लोग जो परिवार के यहाँ काम कर रहे हैं, साथ में 7-8 लोग आप बाहर से भी यहाँ पर लोगों को रोजगार प्रदान करने का काम कर रहे हैं। हमारी गांववाणी की जो स्टूडियो की टीम है वो जानना चाहेगी कि आपके इस उद्योग में किस प्रकार की कौन कौन सी मूर्तियाँ बनती हैं और कैसे आप इस चीज़ को सीख कर आगे बढ़े। तो चलिए हम चलते हैं इनके मूर्ति उद्योग की ओर।
ये जो आप देख रहे हैं एमजी मूर्ति कला उद्योग है, इसमें ये पूरा का पूरा इनका कारखाना है, जहां इनकी जो कार्मिक हैं जिन्हें रोजगार इन्होंने यहाँ अपने इस मूर्ति कला उद्योग में प्रदान किया है। 7 से 8 लोगों को इन्होंने अपने यहाँ रोजगार दिया हुआ है।
अभी
कुछ देर बाद लगभग 8 से 9 बजे तक वो लोग यहाँ पहुँच जाते हैं। हमें अभी उम्मीद है कि इस कला को किस प्रकार डिजिटल रूप से लोगों तक पहुँचाने का हम काम करें। नीचे आप देख रहे हैं कि कैसे एक पत्थर बिल्कुल नीरस रूप में पड़ा हुआ है, लेकिन उसी पत्थर की दूसरी जो सूरत और दूसरा जो प्रारूप आप देख रहे हैं कि आगे की तरफ जो ये मूर्तियां बनने के बाद अभी ये सिर्फ निर्माण की पूरी प्रक्रिया से कंप्लीट नहीं गुजरी है, अभी वो निर्माणाधीन है, इनके ऊपर अभी पॉलिश और बाकी काम किया जाना शेष है। लेकिन एक बेकार जो पत्थर जो लोग सिर्फ उठा के बाहर फेंकने का काम या लोगों के पैरों में ठोकर खाने का काम जो पत्थर करता है, लेकिन एक शिल्पकार अपनी शिल्प कला से कैसे इस पत्थर को स्वरूप प्रदान करता है, बाद में वो पत्थर एक मंदिर में मूर्त का रूप लेकर और लोगों की आस्था का एक स्वरूप बन जाता है। ऐसे ही शिल्पकार की कला को हम यहाँ प्रदर्शित करने के लिए आज थानागाजी के किशोरी गांव में आए हुए हैं। हम आप ही सभी जो ऑनलाइन इस GaonVani स्टूडियो से जुड़े हुए दर्शकों से यही कहना चाहेंगे कि आज भी हमारे इस समाज में, हमारे आसपास के क्षेत्र में ऐसे लोग स्थित हैं जिन्होंने अपनी इस परंपरागत कला को जो उन्होंने अपने पुरखों से सीखी है उसे अगली पीढ़ी तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। ऐसे ही एक शख्स वेद प्रकाश शर्मा जी, जिनसे हम आपको मिलाएंगे, जिन्होंने 12वीं तक की पढ़ाई की, मात्र 25 वर्ष की युवा अवस्था में इन्होंने युवा होते हुए अपने संस्कारों के साथ, अपने परंपराओं के साथ जो इनके पुरखों ने जो सीखी कला थी, जो मूर्ति कला जो उद्योग था, उसे अगली पीढ़ी तक ले जाने का काम इन्होंने किया है। तो हम अब आपको रूबरू कराते हैं वेद प्रकाश शर्मा जी से, जो हमारे साथ इनके एमजी मूर्ति कला उद्योग पर स्थित हैं और इनसे हम आपको रूबरू कराना चाहेंगे। नमस्कार वेद प्रकाश जी, आपका स्वागत है हमारे GaonVani स्टूडियो में।
नमस्कार सर।
विशेषकर मैं आपको बताना चाहूँगा कि GaonVani स्टूडियो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो गांव के अंतिम छोर पर, गांव के ऐसे ग्रास रूट पर स्थित ऐसे लोग जिन्होंने अपनी कला से एक पहचान पाई है, और आज हम आपके इस मूर्ति कला उद्योग पर आए हुए हैं और हमने देखा कि किस प्रकार आप पत्थर को एक मूर्त बनाने का काम कर रहे हैं। मैं जानना चाहूँगा कि ये प्रेरणा आपको कहाँ से मिली, कैसे आप इस मूर्ति कला का जो आपका पुरखों से अगली, अभी आपने बताया कि पिछली 4 पीढ़ियों से आपके परिवार में ये परंपरागत तरीके से ये कला आपके दादा से, परदादा से, आपके पिताजी तक और फिर आप तक इस कला को आप लेके जाने का काम कर रहे हैं। तो कैसे ये चीज़ आपने सीखी, कहाँ से आपको प्रेरणा मिली और किस प्रकार आप इसको एक भविष्य में एक अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं, तो मैं जानना चाहूँगा वेद प्रकाश जी।
सर ये काम हमारे दादाजी करते थे, फिर पापा जी ने संभाला। पापा जी आज 30 वर्षों से ये काम कर रहे हैं और फिर मैंने 12वीं तक पढ़ाई की। बचपन में हम ये काम को देखते आ रहे हैं, तो धीरे धीरे हमने इसको सीखा और 12वीं पास करने के बाद हम प्रॉपर तरीके से इसी में लग गए और ये काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा कि आपने बताया कि जब आप बचपन में खेलते थे और दादा और पापा जी को आप यहाँ मूर्ति निर्माण करते हुए देखते थे तो आपके मन में भी करता था कि किस प्रकार इस मूर्त को आप भी बनाना सीखो, और आपने ना सिर्फ सीखा, आज अपने पिताजी के बिजनेस में आप पूरा एक कंधा बनकर उनका साथ दे रहे हैं। मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा सर आपसे कि ये जो मूर्ति निर्माण का जो काम है, आपकी यहाँ की बनी हुई मूर्तियाँ कहाँ कहाँ तक पहुँच रही हैं और कहाँ कहाँ से आपको ऑर्डर मिलते हैं, किस प्रकार आपका ये जो काम है वो आगे बढ़कर मतलब हमारे भारत के अलग अलग राज्यों तक पहुँच रहा है, तो ये यात्रा हम आपसे जानना चाहेंगे।
सर ये ऑल इंडिया में जाती है, लखनऊ, बनारस, दिल्ली, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, सभी जगह ऑल इंडिया में जा रही है मूर्तियाँ।
तो आपके पास बल्क में ऑर्डर आते हैं या फिर आप मतलब मार्केट तलाशने का काम करते हैं?
नहीं सर, बल्क में भी आते हैं और कस्टमर यहाँ आता है, यहाँ ऑनलाइन फ़ोन से ऑर्डर देता है, फिर हम तैयार करते हैं मूर्तियाँ, कंप्लीट भी रखते हैं, जैसा पसंद आता है वैसी काम करके देते हैं।
बिल्कुल, जिस प्रकार वेद प्रकाश जी ने बताया कि इनके पास बल्क में भी ऑर्डर आते हैं और साथ में मतलब कस्टमर के थ्रू डायरेक्टली भी इनके पास यहाँ ऑर्डर आते हैं। बहुत अच्छा लगा वेद प्रकाश जी, और विशेषकर आपकी इस बात को सुनकर हमें अच्छा लगा, जहाँ युवा आज विमुख हो रहे हैं अपने मुख्य संस्कारों से, वो एक पाश्चात्य संस्कृति का अनुसरण कर रहे हैं, लेकिन आपने ना सिर्फ अपने माँ बाप की और अपने दादाओं की जो विरासत थी जो उन्होंने सीखी थी उसे बचाने का काम किया, साथ में आपने ये भी काम किया कि कैसे इस मूर्ति निर्माण का जो आपका जो ये काम है इसे आप आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहूँगा वेद प्रकाश जी कि किस प्रकार आप लोग ये जो मूर्ति निर्माण करने का जो काम आप करते हैं, तो एक मूर्ति तैयार होने में लगभग कितना समय लग जाता है? एक कारीगर एक जैसे अलग अलग तरह के ये पत्थर हमारे पास यहाँ पड़े हैं, तो आप जब उस पत्थर को एक स्वरूप देते हैं तो आप कैसे कल्पना करते हैं कि ये पत्थर ये मूर्त बन सकता है?
सर ये हमने सीखा है, उसके आधार पर हम इस पर प्रॉपरली काम करते हैं। धीरे धीरे काम होता है तो मूर्ति छटकर आती है बाहर, अच्छा स्वरूप लेती है।
नहीं, वो मैं वो मन की बात आपसे जानना चाहूँगा कि क्योंकि सर एक शिल्पकार ही जानता है कि ये बेकार बेजान जो पड़ा हुआ पत्थर है उसको आप कौन सा स्वरूप दे सकते हो। हम एक पत्थर को शिव जी का रूप दे रहे हैं, एक पत्थर को हम गणेश का रूप दे रहे हैं, एक पत्थर को हम दुर्गा का रूप दे रहे हैं। इस प्रकार आपके दिमाग में, आपकी कल्पना में वो स्वरूप कैसे दिमाग में कल्पना घर करती है कि ये पत्थर इस तरह का बन सकता है?
सर हमने ये सीखा है काम तो सिस्टम से सीखा है, हर तरह का नाप जोख करके मार्बल की कटिंग वगैरह करके धीरे धीरे स्वरूप देते हैं सर। ये लो ना।
बिल्कुल अच्छा लगा सर कि आपने बताया कि एक मार्बल पत्थर को कैसे आप एक स्वरूप देने का काम करते हो और वो चीज़ आपने सीखी, अनुभव से परखा और उसके बाद आप उसको एक स्वरूप देने का काम करते हैं। तो हम देखना चाहेंगे कि सर कैसे आप इस मूर्त को, एक पत्थर को मूर्त बनाने का जो सफ़र है वो किस प्रकार आप आगे बढ़ाते हैं। तो हम वेद प्रकाश जी से जानना चाहेंगे कि कैसे एक पत्थर को ये मूर्त बनाते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि कैसे एक पत्थर मूर्त का रूप लेता है। बेजान पड़ा ये पत्थर जो आप सामने देख रहे हैं, एक शिल्पकार जो एक मूर्तिकार जो होता है इस पत्थर पर अपनी छेनी और हथौड़े की प्रहार करके कैसे एक मूर्त का एक स्वरूप प्रदान करता है, उसी स्वरूप उसी कारखाने में आपको हम ये सब चीज़ें दिखा रहे हैं। अभी ये निर्माण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं। ये जो मूर्त आप सामने देख रहे हैं कि माँ सरस्वती की जो प्रतिमा है जिसको कलाकार अभी आकार देने का काम कर रहा है, कैसे हंस किस तरह एक कमल पुष्प के ऊपर विराजमान ये मूर्ति है, वीणा की वादनी जो माँ शारदे जिसे हम सरस्वती के नाम से जानते हैं, उसका स्वरूप एक कलाकार कैसे इस पत्थर को एक मूर्त का रूप प्रदान कर रहा है, उसी प्रकार ये निर्माण की प्रक्रिया से गुजर रही मूर्तियां हैं। ये वह कारखाना, वह स्थान है जहां पर एक कारीगर किस प्रकार एक तरीके से जो शिल्पकार, एक मूर्तिकार अपने हथौड़ी और छेने से अपनी कल्पना को स्वरूप देकर कैसे इसे एक पत्थर को जान डालने का काम करता है, उस कला को, उस पार्ट को हम आप लोगों के साथ रूबरू कराने का काम कर रहे हैं। GaonVani स्टूडियो का एक प्रयास रहता है ऐसे गांव के अंतिम छोर पर इस तरह के कलाकार, आर्टिजन जो लोग अपनी कला को आगे लाने का अवसर चाहते हैं, उन्हें अवसर प्रदान करने का काम हम कर रहे हैं। इस डिजिटल प्लेटफॉर्म से जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे हमारा आग्रह कि वो भी अपनी जो विरासत में मिली इस प्रकार की जो कला है, जिस प्रकार वेद प्रकाश जी और उनके पापा, किस प्रकार उनके दादाजी और उनके परदादाजी ने अपने पुरखों से सीखी हुई कला थी जिन्हें अगली पीढ़ी तक लाने का काम किया है और आज एक आत्मनिर्भर भारत का एक स्वप्न भी ये साकार कर रहे हैं। यहीं गांव में रहकर और लोगों को रोजगार देने के साथ साथ इन्होंने अपनी परंपराओं को, अपनी जो पुरखों से सीखी हुई कला है उसको एक व्यवसाय का रूप देने के साथ साथ इन्होंने एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक इस कला को ले जाने का काम भी किया है। इसी तरह की कहानियों को हमारा प्रयास रहता है कि इस मंच के माध्यम से आप लोगों तक लाने का काम करें। जो लोग इस प्रकार की मूर्तियां बनाना चाहते हैं वो थानागाजी अलवर में सरिस्का की जो कोर जोन है उसमें जो स्थित ये जो इनका मूर्ति का जो उद्योग है, जो MG मूर्ति कला उद्योग के नाम से इन्होंने किशोरी में स्थापित किया हुआ है, यहाँ आकर आप इस तरह की मूर्तियाँ बनवा सकते हैं। जो इन्होंने हमें बहुत विशेष बात बताई कि ये लोग ऑर्डर से भी मूर्तियाँ बनाते हैं। बहुत से लोग इन्हें व्हाट्सएप के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू इनके पास फोटोज़ भेजते हैं, उसके साथ इनकी जो अलग अलग तरह की मूर्तियां हैं उनका साइज़ ये लोग उन तक भेजते हैं और उसके बाद कैसे उन लोगों तक ये ट्रांसपोर्टेशन की भी व्यवस्था प्रदान करते हैं। इनके पास संपूर्ण भारत से अलग अलग जगह से ऑर्डर प्राप्त होते हैं। इस कला को इन्होंने ना सिर्फ अलवर ज़िले के किशोरी तक सीमित रखा है, इन्होंने पूरे भारत में इसको पहचान दिलाई है। यहाँ हमें पता चला कि किशोरी के राधा कृष्ण जी की जो मूर्तियाँ हैं वो फेमस हैं और यहाँ के कलाकार इस चीज़ को बहुत विशेष रूप से बनाते हैं। अभी जो हमारे को पता चला कि इनके छोटे भाई जो हैं, वेद प्रकाश जी के छोटे भाई भी विशेषकर इस कला को, यानी कि जो हमने बताया राधा कृष्ण को बनाने का प्रशिक्षण ये अपने पिताजी से और अपने यहाँ के कारीगरों से सीख रहे हैं। तो हमें बहुत अच्छा लगा कि युवा एक सही दिशा में अपने आप को बढ़ाने का काम यहाँ पर कर रहा है। हम आप सभी से आह्वान करते हैं कि आप जो प्रकृति के साथ जुड़ने के साथ साथ अगर हम अपने वजूद के साथ अपने संस्कार, अपने परंपराओं और अपनी जो संस्कृति के थ्रू जो चीज़ें सीखी गई है उनको भी अगर हम आगे ले जाने का काम करें तो आदर्श रूप में एक समाज का निर्माण किया जा सकता है। ना सिर्फ गांव में रह के रोजगार के अवसर उत्पन्न किए जा सकते हैं, साथ में अपनी कला से एक पहचान भी प्राप्त की जा सकती है। तो वेद प्रकाश जी और इनके पिताजी जैसे कलाकार, बहुत सारे ऐसे कलाकार समाज में हैं, लेकिन उनकी कला सिमट सी गई, एक दूरी तक रह गई। लेकिन हम इस सोशल मीडिया के थ्रू उन लोगों तक पहुंचाने का एक काम इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कर रहे हैं। तो चलिए हम इसके बाद आगे का स्वरूप आपको दिखाते हैं कि मूर्ति को फाइनल स्टेज पे ले जाने के बाद कैसे पॉलिश होती है और फिर वो उनका मूल जो स्वरूप होता है जो बिक्री के लिए लोगों तक भेजते हैं, उस क्षेत्र की ओर हम बढ़ रहे हैं। और यहाँ से जो ये कारखाना जो आपने देखा, कैसे अलग अलग तरह के पत्थर को तोड़कर इन्होंने मूर्ति का आकार दिया, फिर ये मूर्ति वास्तविक रूप में कैसे दिखती है और किस प्रकार ये आगे भेजा जाता है उसको भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए हम वेद प्रकाश जी की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसको देखते हैं कि कैसे ये अपनी कला को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। ये जो मूर्ति आप देख रहे हैं ये पॉलिश होने के बाद वास्तविक फाइनल स्टेज के ऊपर है।
ये आप देख रहे हैं यहाँ कृष्ण जी की मूर्ति बनी हुई है। इसी प्रकार अलग अलग तरह से गणेश जी हैं, यहाँ पर हम कृष्ण जी को देख पा रहे हैं, साथ में राम की मूर्त को यहाँ बनाया हुआ है, बौद्ध की जो मूर्ति को भी हम यहाँ देख रहे हैं, हनुमान जी को हम यहाँ देख रहे हैं, गणेश जी की भी प्रतिमा यहाँ पर बनी हुई है। जो पत्थर बाहर आपने पड़े हुए देखे उसको वास्तविक रूप देने के बाद जो मूर्तिकार है उस इस प्रकार की एक बोलता हुआ प्रतिबिंब हमें साक्षात्कार यहाँ रूप में दिखाई देता है। ऐसी कला को हम हृदय से आभार व्यक्त करते हैं इन कलाकारों को कि इन्होंने अपनी इस कला को एक पहचान दिलाने का काम भी यहाँ पर किया है। ये सारी की सारी जो मूर्तियां हैं वो एक बोलता हुआ उदाहरण है कि कैसे एक कलाकार पत्थर को एक मूर्त बना देता है, जिसे लोग अपने घरों में पूजा अर्चना के साथ मंदिरों में इन पत्थरों के सामने लोग अपनी आस्था के साथ माथा टिकाने का काम भी करते हैं। ये मूर्त कैसे आकार लेती है वो सब चीज़ें हमने यहाँ पर देखी। तो अब चलिए हम वेद प्रकाश जी के यहाँ देखते हैं कि कैसे वेद प्रकाश जी इस मूर्त को बनाने का काम करते हैं। अब हम वेद प्रकाश जी के कारखाने में हैं, यहाँ मूर्ति जो उद्योग है वहाँ पर। अब देखिए किस प्रकार ये मूर्ति को आगे का स्वरूप प्रदान करेंगे, उस चीज़ को हम आपको दिखा रहे हैं। ये आज यहाँ पर ये स्वरूप देंगे, जो कृष्ण जी का जो चेहरा है, जो उनका आकार है, जो स्वरूप है, उसको बनाने का ये काम करेंगे। उसी को हम यहाँ पर आप लोगों के साथ साझा कर रहे हैं। देखो किस प्रकार पत्थर को काट कर एक मूर्त बनाने का जो काम एक कलाकार करता है, उसी कला को हम यहाँ एक कला का जो वास्तविक जो स्वरूप है उसको आकार देने का जो काम है वो किस तरह एक कलाकार करता है, उस कला को हम यहाँ अपनी आंखों से रूबरू होकर देख रहे हैं। तो आप लोगों को भी ये नज़ारा हम दिखाएंगे कि कैसे इसको मूर्ति को एक चेहरा जो उसका स्वरूप होता है वो कलाकार कैसे प्रदान करता है। वो सारी चीजें हमारे सामने यहाँ वन बाय वन एक एक करके प्रदर्शित की जा रही है। अब ये आंख बनाने का काम, साथ में चेहरे में उसके जो नाक और होठ और साथ में चेहरा किस तरह बनता है वो पूरा स्वरूप यहाँ हमें इस कलाकार के द्वारा वेद प्रकाश जी हमें ये बनाकर दिखाएंगे कि कैसे एक मूर्त का चेहरा बनाया जाता है, किन अलग अलग स्टेप से, चरणों से एक मूर्ति को निर्माण करने का काम एक मूर्तिकार करता है।
आप देख रहे हैं कि अलग-अलग तरह के जो मशीनरी के जो औजार हैं उनके साथ कैसे पत्थर को धीरे धीरे काट कर और एक मूर्त बनाने का काम एक कलाकार के द्वारा किया जाता है। जो चीज़ हमने इनसे सुनी वही काम इनके द्वारा किया जाता है। कैसे ये चेहरा और चेहरे के साथ मुंह का जो स्वरूप बनाने का जो काम होता है वो एक कलाकार के द्वारा किया जाता है। एक मूर्ति बनाने में कई दिनों का समय लग जाता है। एक कलाकार जब एक मूर्ति को स्वरूप देने का काम करता है तो वो एक दिन में नहीं, वो कई दिनों की प्रक्रिया होती है। उसको पूरा करने के बाद वो मूर्त बनकर तैयार होती है। उसी मूर्ति को स्वरूप देने का काम, एक आकार देने का काम जो किया जाता है, वो काम हम यहाँ पर वेद प्रकाश जी के द्वारा देख रहे हैं। वेद प्रकाश जी ने ना सिर्फ इस कला को सीखा है, सीखने के साथ साथ इन्होंने अपने आने वाले जो परिवार के जो सदस्य हैं उनको भी एक प्रेरणा दी है कि इसे हमें जिस प्रकार इनके पापा जी ने अपने दादाजी से सीखा, इन्होंने अपने पापा जी से सीखकर अगली जो पीढ़ी तक ले जाने का काम इसको ये कर रहे हैं। वाकई में ये काबिले तारीफ काम है। तो आप देख रहे हैं कि चेहरा एक आकार लेने का काम, धीरे धीरे स्वरूप लेने का काम कर रहा है। ऐसी ही कला आज भी लोगों के हाथों में है, लेकिन इस कला को एक सही मार्केट अगर मिल जाए तो ये लोगों को रोजगार, आत्मनिर्भर भारत के स्वप्न को साकार करने का एक जीता जागता उदाहरण भी बनकर हमारे सामने आता है। तो आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे आंखें बनने लग गई, नाक बना, होठ बने, उसके बाद चेहरा एक स्वरूप लेने की कगार की तरफ बढ़ रहा है। तो यही एक कलाकार की, एक कला की वास्तविकता होती है कि वो कैसे एक पत्थर को काट कर एक स्वरूप प्रदान करता है, कैसे पुतलियां, किस तरह आंख की संरचना इस कलाकार ने बनाई है। ये चीजें तो हमने खुद ने अपनी आंखों से यहाँ बनते हुए देखी और आप लोगों को भी इस GaonVani स्टूडियो के इस आओ लौट चले गांव की ओर, प्रकृति की ओर, साथ में हमें एक नया शब्द जोड़ने को मिला कि प्राचीन कलाओं की ओर हम जुड़ने का एक काम करें जो हमारे पुरखों के हाथों में थी, लेकिन आज नवीनीकरण के कारण वो लुप्त सी होती जा रही हैं, लेकिन वेद प्रकाश जी जैसे लोगों ने इसे ना सिर्फ जिंदा रखने का काम किया है, साथ में आगे ले जाने का काम भी इन्होंने इस कला के लिए किया है। तो क्यों ना हम इस गांव वाणी स्टूडियो के इस वीडियो के माध्यम से इन सभी शिल्पकारों को एक मंच प्रदान करें, इनकी कला को आगे तक बढ़ाने का काम करें। जहां लोग बहुत पैसा खर्च करके घर बनाते हैं और एक स्वरूप बनाने का काम करते हैं, तो ये मूर्त देखी हमने कि कैसे एक प्रारूप लेते हुए आगे बढ़ रही है।
और करूं?
इसी प्रकार एक कलाकार एक मूर्ति का निर्माण करता है। चलिए हम आगे आपको इसी प्रकार के अगले गांव वाणी के कार्यक्रम में आपको ऐसे ही नए कलाकारों से रूबरू कराने का काम करेंगे जो हमारे आसपास हैं, हमारे अलवर जिले के अलग अलग क्षेत्रों में स्थित हैं। उनकी पहचान, उनके बनाए उत्पाद पूरे वर्ष भर में लोगों तक पहुंचते हैं, लेकिन उस कलाकार को कभी एक मंच पर पुरस्कृत और उसकी कला को एक सराहना नहीं मिली। तो आइए हम इन सभी कलाकारों को एक विश्वास दिलाएं, एक सराहना करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनके इस वीडियो को लाइक करें, लोगों तक शेयर करें, जिससे वेद प्रकाश जी की इस प्रकार की जो कला जो ये सीख रहे हैं वो ना सिर्फ आगे लोगों तक पहुंचे, साथ में इनकी बनाई हुई मूर्तियां लोग खरीदें और इनका मार्केट लंबे स्तर तक बने। तो चलिए हम अगले रविवार फिर मिलते हैं एक इसी प्रकार की एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए विदा चाहेंगे, फिर मिलते हैं इसी उम्मीद के साथ कि ऐसी जो गांव वाणी का प्रयास था, जो आज हमें महसूस हो रहा है कि ऐसे वेद प्रकाश जी जैसे कलाकारों की कला को हम फिल्मांकन करके आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं, तो हमें भी लगता है कि हमारा मकसद एक सही प्रयास सही दिशा में जा रहा है। तो हम फिर मिलते हैं अगले रविवार, तब तक के लिए आपसे विदा चाहेंगे। जय हिंद, जय भारत।